जब जब दुनिया में चुर्म होता है, खत्ल होता है, खूल होता है, जो राद के साये में पलता है, दिन के उजाले में चलता है, तब शुरू होती है तहकीकात, हम यहां तहकीकात करने आए हैं करके बार्दों दुरू होता है, जो राद के साये खुरू भारा है, तजल होता है, ऊका है, तब जजा अजै increase प्रेटीजाँ तेंकाँ लिदा, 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 लिदा हाजिज इस पी, मैं इन्सपक्टर भेंडे, आपके बीर का खून हुआ और रूस्टो माँना मेरी बीबी को क्या कह रहा हु तुम? इन्सपक्टर साब यह जूड बोल रहा है नजाने कौन सा खेल खेलता आ रहा है मुझसे मुझसे कहता है कि साबित करके दिखाओ कि मेरी बीवी बेवफा है शर्ट लगा ही मुझसे और मुझे घर ले आया है बताईए कोई अजनभी को ऐसे घर ले आता है इस पार का कोई गवा है तुम्हारे पस याद नहीं मुझे मालूम नहीं हम एक गवा है कौन वो बार्में जिस बार में हम दोनों की मुलाकात हुई थी इसने मुझसे तभी शर्ट लगाई थी और शायद इसके दिमाग में कोई प्लान तभी था यह जाए तक शर्बा यह सर उस बार मैंन को लिखे हो जी क्या पता है उस बार का अब करेंगा है कुँ है बारमेन तुम इन दोनों को पहचानते हो जी हां यह अखसर अपने बार में आया करते थे इन दोनों में आपस में कोई शर्त लगी थी शर्त पाउस दिन रात को शर्त लगी थी कि हमारी बीवी बेवफा है या नहीं बोलके फिर यह रवी साब को घर लेके चले गए कौन रव शर्त कौन जी था इसने मेरी बीवी पर डोरे डाले जूर बोल रहे हो तुम जूर बोल रहे हो तुम जूर बोल रहे हो यानि के तुमने अपनी बीवी को बेवफाई करते हुए देख लिया तुम से रहा नहीं किया तुमने उसका खून नहीं किया इसना मारा मेरी बीवी क शट अप तुम्हारा प्लान अच्छा था इस लड़के को इस घर में लानेगा और ये खून इस लड़के के सर पर थोबने रहेगा अच्छा प्लान था इस लड़के को नहीं मारा हूँ मैं कहता हो अपना हाथ मुझे दो यौवश्टर इंद में यौआ इंद यॉश्ट यू यॉश्टु था इस भी टुषट शिवगी यॉश्ट महःन और विवगी को नहीं मारा रहा था इस भी मुवड़के इस गार प्रॉट बॉर्णिंग सेर नमस्का साहब साहब नमस्ते जैम तुम मिस्टर सैम डिसलवा येस मिस्टर रवी मेरा सैम डिसलवा हमें इस हादसे के खबर तो मिल चुकी थी फिर आपके नौकर ने कहा कि आप हमसे मिलना चाहते है हम आतो गए हैं लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हम आपको बेगुना थाबित कर देंगे इस केस की तहकीकात की जाएगी सचाई जानी जाएगी उसके बाद दिखते हैं ये सैम किस्टे मिलने आया है वो नया कह दी है न रवी मेरा उससे मिलने आया है तुम उस लड़के से बार में मिले पहले बार और उसे घर ले गए और तुम्हारी बीवी बेवफा निकली और तुम ने उसका खून कर दिया मैंने अपनी बीवी का खून नहीं किया से डाम से डाम चलो मान लेते हैं के खून तुमने नहीं किया तो फिर कातिल कौन हो सकता है मुझे मुझे नहीं मालूम सोचो फिर भी हो सकता है उस लड़के ने उसका खून कर दिया हो अच्छा लेकिन क्यों क्यों मारेगा वो लड लेकिन अनिता का肐न मैंने नहीं किया अच्छाbuilt इस दौरान कोई और हथसा हुआ कोई ऐस बाद को ऐसा क्लूज जो हमें इस केज में हैल्प कर सके मुझे नहीं पता a लेकिन मैंना अनिता का को नहीं किया देखो दोस्त अगर तो तुम बेगुना हो तो तुम्हें सजा नहीं होगी क्योंकि सैम डेसलवा किसी भी बेगुना को सजा नहीं होने देता लेकिन अगर तुम हमें कुम्राह करने की कोशिश कर रहे हो तो तुम्हें सजा ना भी मिलती होगी तो मैं दिल्वाओंगा और फिर तुम पच्त कि लाओगे कि क्यों तुमने सेम डेसलवा को इस केस में डाला रमेंबर दर्ट कि अग्या तो यह अनीता कि क्या नाम है उसके हस्बंड का रवी मेरा रवी मेरा वो आपको ऐसे ही बार में मिल गया और ऐसे गर ले गया है अजीब सी बात है लेकिन हुआ ऐसे अच्छा उसने वसे शर्ट लगाई अच्छा जोजब भी था इसी के सामने सारी बात है अजीब सा आदमी था अजीब सा महौल था उसके घर का अजीब से लोग मुझे क्या पता था वो वो अपनी बीवी का खून कर देगा अगर मुझे पता होता तो मैं मैं उस घर में कभी नहीं जाता कभी नहीं जाता चोड़ दीजे इस बात को ये बताए उसकी बीवी क्या वाके बेवफा थी अनफॉर्चुनेटली यस मतलब है कि वो आपको आप पर फिदा हो गई नहीं शुरू में तो मेरी तरफ देखती भी नहीं थी फिर हुआ यू एक रात उनके घर चोर आया चोड हाँ उसके हाथ में पिस्टॉल थी पिस्टॉल उसने रवी की सर पे चोड़ कर दी अनिता चिलने लगी और अच्छा हुआ मैं पहुंच गया मैंने उस चोर को पकड़ा पर उसके हाथ में पिस्टॉल थी और उसने चला ही नहीं मैंने उसको इतना मारा कि वो पिस्टॉल विस्टॉल भूल के भागया उसके बाद अनिता आपको हीरो समझने लगी अनफॉर्चनेटली ऐसा ही हुआ और रवी उस पर शक करने लगा ऐस कौन कमरे में हद्या था रात को उनके बेड रोम मैं वह चोर आ गया था और बचाद आप नमटोफ उस यह नाइस वृटली ए तो यह है रवी मेरा का बेड रूम और चोर यहीं पर गुसा था हमें चोर से क्या करना अरे खुनी को तो हमने पकड़ लिया रवी महरा ही अपन कि पीवी का खुण निये हाँ तुम कहते ठीक हो भिंडे लेकिन सैम फिर भी कहता है साम आ रहा है तब काम करो भिंडे तुम ढ़े टेटेज्ज नूट करो है I'm Sure कि उस राद कपल इस बिस्तर पर सो रहा होगा quite possible और चोर इस परदे के onto a junk channel किया है को यहां करके शोड़ हुछ की तरह आना चाहता था मैं चोर की तरह सोचना चाहता हूं तुम लोग की चाहरो बत्ते जलाओ हाँ हाँ-युथ भूपी कब यहां सोया है जोप जगड़ा किया होगा ढूंड़ो कोई चीज मिलती है कोई क्लू मिलता है तो ढूंड़ो फ्लीज ओके सेम फिरी समझ में एक बात नहीं आ रही है हमने जब खूनी को पकड़ लिया है तो चोर बीच में कहां से आ गया भींडे यह मर्डर की कहानी है इसमें चूर की कहानी आ गई क्यों आ गई कैसे आ गई कहां से आ गई जब तक हम इसे सॉल्व नहीं कर पाते मर्डर सॉल्व नही अधिया पागल हो रहा है जो जरूर सिगरेट पीता रहा होगा रहा होगा लेकिन यहां चोरी करने आया था कोई सिगरेट पीने थोड़ी आया था पॉइंट तो यह इस पर नाम लेखा हुआ है हाँ जिदे अ खड़ना खार कार यह जे डी कार सैम अब तुम्हारा काम है इस चोर को ढूड़ना इसे ढूंड कर लाओ तो तुम रवी महरा के यह चोरी करने गय थे मैं नहीं गया था तुम जूट बोल रहे हो तुम एठाईस तारीक की रात को रवी महरा के घर गया थे मैं नहीं नहीं हूं कमाल मैं आप पिस्टॉल निकाली टुम्हें जरा ही डर नहीं लगा जहर खेह कि यह पिस्टॉल्ही महहें दॉровर यह जानते हैं रही हूं कि यह रह इसलिए कि यह लाइटlles तुम्हारा है एSmith नाम लिखा हुआ है जेक उना कर अब तो पॉगलर हो जरस घंजे का धंदा करते हो मैं कुछ नहीं उसके घर में चोरी करने गहते मैं सच कुछ नहीं। मैं चोर नहीं। तुम बता देओ या नहीं मैं मिंडे कि क्या कह रहा है साहब यह यह कह रहा है कि हमें मौकाय वार्दात पर जाना चाहिए कातिल को पकड़ने के लिए यहीं वो जगह है यह स्विमिंग फूल जहां अनीता मिसिस अनीता मेरा की मौत हुई वो इतनी अच्छी तेराग थी के खुद तो डूब नहीं सकती थी जरूर उनको किसी ने डूबोया है शायद उनके पती ने लेकिन यह इस पात से इंकार करते हैं और इस चोर का इस कहाने में क्या हाथ है कौन जाने जैसे मैं कहता हूं गोपी शक करना हमारे पेशे की बुनियाद है हम सब पर शक करेंगे कोई भी हमारे शक के दायरे के बाहर नहीं रह सकता कोई भी नहीं समझे गोपी कि अगर कि कि अई ए ख शक कि अई ऍाश हुङ ओ जो जए खर ढोब उचकोते हैं कि अच्छाओ कि अराम से अराम से अराम से कुछ नहीं हुआ यह कैसा मजाग है सामसाब अकर यह मजाग है तो बहुत ही भता मजाग है इसमें किसी की जन भी जा सकती थी जोबने से अर्टते हो किसी को डूबोने से नहीं क्या मतलब किया तुमने आरिठाग कर चै επ को सकता है को डूबने वाला किसी को क्या डूब और मैं ता ही घं सामपयों आनिता को क्युंह आ diagonal का बढ़ा काफी चालाग हो लेकिस सैम डिसलवा को नहीं जानते है वो जब भी कोई केस हाथ में लेता है तो वो उसकी अगली पिछली हिस्ट्री सब निकाल लेता है राधा मौहन हाई जैश क्यों नहीं पैचानते ने तुम्हारे कॉलज के दोस्त है और इन्होंने मुझे कहानी सुनाई थी सावन के छूनों की कहानी किसी के प्यार की कहनी है क्वाज आ रुपहर और रुपहर लेकिन कॉलेज का प्यार अक्सर शादी में नहीं बदल पाता क्युक्य पढ़ाई खत्म करते करते लड़की के माबाप उसके लिए वर दूड़ना शुरू कर देते हैं और लड़का बैचारा अपनी पहली नौकरी के तलाश में होता है नतीजा लड़की की शादी कहीं और करती जाती है अनीता अनीता मेरी एक मिनिट अनीता एक मिनिट मेरी बात सुना अनीता मैं तुम्हारे बगर नहीं रह सकता अनीता I love you अनीता जेश तुम जानते हो मेरी शादी पक्की हो गई है ने मैं मैं कुछ नहीं जाता क्या मजबूरी है अनीता देखो मेरी तरफ देखो अनीता I love you अनीता I love you जेश तुम मेरी मजबूरी समझने की कोशिश क्यों नहीं करते हो प्रवाइट पक्की हो गया और तुम मेरे डाडी को जानते हैं अच्छी तरह से बहुत जदा मेरे वह लड़का मेरे ना अमीर है तो आमीर के लिए मुझे छोड़ रहे हैं आइट यू दगवाज आइट यू लेव मेरे लोड अनिता रुख जाओ अजूपाँ ईकिंदाउट यू अनिता कि शादय हो गया और तुम्हें लगा कि अनिता ने एक अमीर आदमी के लिए तुम्हारी महबत को ठुकरा दिया है तुम्हारी गरीबे का मजाक उड़ा दिया है इसलिए तुम अकसर शराब के नशे में चूर रहने लगे अनिता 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 तुम्हारी उस हालत का गवाद तुम्हारा बार्मेन है जो पुलीस के सामने तुम्हारा गवाबना जोजफ तहकीकात के दोरान जोजफ ने हमें बताया उस रात जिस रात ये कहानी शुरू होती है जोजब ने जो कुछ भी किया या जो कुछ भी कहा सब तुम्हारा से खाया हुआ था तुम ने इससे कहा था कि ये तुम्हारे ड्रिंक ना दे बलके तुम्हारे कर्दों के बात करें क्योंकि उस वक्त एक बहुत अमीर आदमी उस बार में बैठा हुआ था रवी अनिता का प इसने का लगा लो बेशक तैश में आकर वो तुम्हें अपने घर ले गया यह उसने बहुत बड़ी गलती की कि तुम्हें देखकर अनिता चूंक गई लेकिन उसने जाहर नहीं किया तुम उस पर डोरे डालने लगें लेकिन अनिता पर कोई असर ना हुआ बलके वो नाराज होती रही अनिता का पते खुश था कि तुम शर्थ हारने वाले हैं और वो शर्थ जीतने वाला है तुम सोचने लगें अब करूं तो क्या करूं तुम् को चोर बनाकर घर में दाखिल किया जगी ने वह सारा नाटक किया जो तुमने उसे सिखाया था उसने रवी को मारा और तुमसे मार खाई और भाग गया अनिता तुम्हारी ऐसान देने के सजा। और उस दिन पर्फेक्ट मर्डर जहां पुलीस पती को कातिल समझते है तुम्हारा बदला तो पूरा हो गया लेकिन साम और गोपी से बचना जरा मुश्किल था जुर्म करने से पहले हर कातिल इस बात को क्यों नहीं समझता साम इंस्पेक्टर भींडे प्लीज गिभी यह हैं जैश एक बात बताओ सच सबताना क्या वाकई अनिता अपने पती के साथ बेवफा थी नहीं उस रोज जब चोर का ट्रामा हुआ और अभी सो गया था तो मैं पासवाले कमरे में हूँ मेरी जरुवत पड़ी तु बुला लेना सुनिये जैश तुम यहां क्यों आया हूँ मेरे घर में आग लगाने आये हूँ हाँ नहीं आनिता नहीं दूसरा कोई रास्ता है नहीं था तुमसे मिले का पाफी मांगने का मैं तो यहां दोस्ती का हाथ बढ़ाने आया हूँ जैश हाँ नित्या हम अच्छे दोस्तों बन सकते हैं न हाँ जैश सिर्फ दोस्त अच्छे दोस्त और फिर मैं ऐसा दिखाने लगा जैसे मेरे और एनिता के बीच एक रिष्टा बन रहा है जबकि उसकी तरफ से सिर्फ दोस्ती थी मैंने इसी बात का फाइदा उठाया मैं आप दोनों के बीच दरार पैदा कर चुका था अब रवी तडपता था और मुझे सही मौके की तलाश थी उस दिन मैं जानता था कि रवी दफतर से शक के मारे घर वापस आ गया है मैं आनिता की बेटरू में गया और कि अगए अगए याद है अनिता कोलेज में लेला मजनू प्ले किया था ऐसे यह एम्रेज किया था था ना थो नहीं हुआरे बाल मेरे शिर्ट के बटन में आटक गया और तू कितनी जोर से चिलाई था वो बेवफा नहीं थी रवी साहब और जिससे शादी करती है उसे इसे प्यार भी करती है यह मैं जान गया हम अबल्दार ले जो इसे सैम तुम्हें जैश पर शक कैसे कि अए लाकउप में जतीन हमें ने कि कि आप गया था लेकिन चोरी करने लिए तब किस लिए कई थे मुझे उसके लिए पैसे दिए पैसे अगया तो तभी साफ हो गई थी के जैश ही इसको साबित करना वागई था और जैसा कि मैंने बताया जब सेम किसी के पीछे पड़ जाता है तो उसकी अगली पिछली जिंदेगी के बारे में सब पता कर लेता है यहां तक की वो सब भी जो आदमी खुदी भूल जाता है Sam, you are great. Heads off. Thanks.